जब तक एग्जाम नहीं हुआ।
गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, मैं प्रियंका सिंह आपका Exam Master में हार्दिक स्वागत करती हूं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास आपकी। इस समय की क्लास जो है आपकी CTET पर्यावरण की क्लास है और हम लोग आज जो क्वेश्चन सॉल्व करने जा रहे हैं, तो हम लोग अभी लास्ट में अगर पाँच मिनट छह मिनट देखेंगे तो हम लोग कुछ थ्योरीज की भी बात करेंगे। तो अभी फिलहाल के लिए हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, तो ग्यारह जनवरी है ना, ग्यारह जनवरी का जो है दो हज़ार बाईस में जो CTET का ऑनलाइन पेपर हुआ था, तो हम लोग वो देखने जा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो है ये क्वेश्चन। और ये बताइए, दिए गए, ठीक है, दिए गए जितने भी आपके घरों, ये परों नहीं है, ये घरों, घरों के प्रकारों में से उसे चुनिए जिसे भारी वर्षा वाले क्षेत्र के गांव में रहने वाले लोगों को बनाना चाहिए। यानी कि ऐसे घर के बारे में आपको बताना है जहां पर बहुत ज्यादा बारिश हो तो वहां पर ऐसा घर बनाया जाता हो। ठीक, जैसे कि select from the following the kind of house that should be made by most of the villages people living in the regions with heavy rainfall. तो देखो, पहला तो ऐसे घर क्या होने चाहिए, सपाट छत बांस के घर, सपाट छत वाले पत्थर के लकड़ी के घर, बांस के खंभों पर ढालू। यानी ढालू का मतलब होगा कि जब पानी आए तो सीधे नीचे गिर जाए। ठीक, तो यानी कि इसमें से कटीली झाड़ी और मिट्टी का जो घर होता है ये मरुस्थल वाले क्षेत्रों में बनता है, जहां पर ठंडी की ज्यादा जरूरत होती है। तो इसमें से स्टूडेंट्स आपका कौन सा सही होना चाहिए, तो असम चूंकि ऐसा रीजन है, उत्तर पूर्वी स्टेट है, तो वहां पर बारिश तो होती ही है ज्यादा सामान्य से, तो यानी कि हमें बांस के खंभों पर बने ढालू छत वाले घर चाहिए और ऐसे घर असम में देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि उत्तर पूर्वी यानी उत्तर पूर्वी जो है आपके राज्य है, जिसको इंग्लिश में नॉर्थ ईस्ट जो है स्टेट बोला जाता है। नॉर्थ ईस्ट स्टेट में ही खासी पहाड़ी है, खासी पहाड़ी यानी कि खासी माउंटेन, जो कि कीप की तरह है और पूरे विश्व में यानी कि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा बारिश अप्रॉक्स वन थाउजेंड क्या है, वन थाउजेंड सेंटीमीटर जो बारिश है वो आपके मानसीन राम खासी पहाड़ी पर होती है, चेरापूंजी मेघालय में। तो यहां पर सी is right answer. ठीक, अब अगला देखिए, उस महिला के वेट लिफ्टर का नाम क्या है जिसने अंतर्राष्ट्रीय खेल प्रतियोगिताओं में 29 मेडल जीते थे? Name of the lady weight lifting who has won 29 medals in the international event. तो अब आप तुरंत बता दोगे क्यों? क्योंकि कक्षा तीन से लेकर यानी क्लास थर्ड से लेकर आपके फिफ्थ के जो सिलेबस में एनसीईआरटी में टी में आपका बछेंद्री पाल भी है। और बछेंद्री पाल किससे संबंधित है? तो माउंट एवरेस्ट से, क्योंकि पहली भारतीय महिला जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी थी। सुनीता विलियम्स भी सिलेबस में है, लेकिन ये अंतरिक्ष यात्री थे, अंतरिक्ष यात्री थे, यात्री है। कल्पना चावला भी अंतरिक्ष यात्री है, तो सिलेबस में ये सब है। जबकि कर्णम मलेश्वरी ये क्या थी? तो ये वेट लिफ्टर थी, ठीक। और ये भी क्लास थर्ड से फिफ्थ तक की एनसीईआरटी में कर्णम मलेश्वरी दिया गया है, तो इसका सही जवाब होगा कर्णम मलेश्वरी। अगला देखिए, मेंढकों और कीटों को फंसाने और खाना खाने पकड़कर खाने वाला घटपर्णी पौधा कहाँ पाया जाता है? The pitcher plant that trap and eat frog and insect. तो देखिए सबसे बड़ा कि ये जो पौधे होते हैं, ये जो प्लांट होते हैं, आखिर क्यों कीटों को खाते हैं, ये क्यों कार्निवोर्स होते हैं? क्यों? क्योंकि इनके अंदर नाइट्रोजन की कमी होती है, यानी नाइट्रोजन की डिफिशियंसी को पूरा करने के लिए ये क्या करते हैं, तो इंसेक्ट्स वगैरह को जो है खाते हैं। तो महाराष्ट्र तो होगा नहीं, अब मेघालय और मणिपुर में देखना है कि जो है कहां पर इस तरह के पौधे जो है पाए जाते हैं, बताइए। तो ऐसे मेघालय में देखने को मिलते हैं। और मेघालय में तीन पहाड़ी हैं, खासी, ये गारो, खासी, इसको इंग्लिश में भी यही कहते हैं, और जयंतिया, जयंतिया, ठीक। और खासी पहाड़ी पर ही मान सीन राम, यही सब क्वेश्चन ही पूछा जाता है CTET में। मानसीन राम चेरापूंजी, जो कि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा बारिश यही होती, क्योंकि जो इनका शेप होता है वो कैसा होता है, कीप के आकार का, यानी कि कीप शेप का होता है, कीप शेप का होता है, ठीक है। चलिए अगला देखिए, इसको देखते हैं। निम्नलिखित में से उन जिम्मेदारियों को चुनिए जिन्हें पर्वतारोहण यानी कि माउंटेनियरिंग के ग्रुप लीडर निभाते। तो आप जानते हो कि हिमालय या माउंट एवरेस्ट पर जब लोग चढ़ते हैं तो एक ग्रुप के साथ चढ़ते हैं, अकेले नहीं चढ़ते, यानी एक ग्रुप होता है। यानी select from the following responsibility of a group leader who lead in mountaineering. तो आखिर उस लीडर के अंदर क्या चीजें होनी चाहिए, बताइए क्या चीजें होनी चाहिए उस लीडर के अंदर, क्या चीज होनी चाहिए? तो देखिए, पहला तो ग्रुप के आगे चलना ताकि ग्रुप पीछे चले, अरे नहीं, ये सही नहीं। उस प्रतिभागियों को रुकने के लिए कहना जो उचित प्रकार के चढ़ने योग्य नहीं है, नहीं, बिल्कुल लीडर का काम ये भी नहीं। लीडर का काम होता है कि सामान उठाने में जितने भी मेंबर्स हैं उनकी हेल्प करें, जितने भी मेंबर्स यानी कि प्रतिभागी को रुकने और विश्राम करने के लिए उचित स्थान ढूंढे, जहां पर कैंप वैम्प लगा करके उन यात्रियों को क्या किया जाए तो विश्राम करने दिया जाए। देखते ही हो हिमालय जब माउंटेन पे चढ़ते हैं तो कैंप लगाया जाता है। जो अस्वस्थ है उनका ध्यान रखना, ग्रुप के लिए उचित भोजन की व्यवस्था करना, ये तो सी और डी ई यही मेन इसका काम है। आगे आगे चलोगे ग्रुप पीछे छूट जाएगा तो काहे का ग्रुप लीडर, नहीं। आज अब इसमें क्या है, सीधे हम लोग आंसर को ही पढ़ लेते हैं। Help the participate in carrying their bag, find a suitable place where participant may stop and take rest, look after those who are the unwell and arrange proper food. तो आपका सी डी ई ये आपका सबसे बेहतर जो है आपका ऑप्शन है। अगला देखिए, किसी वृक्ष के बारे में नीचे गए विचार करिए। Consider the following statement about a tree. अब उस ट्री के बारे में आपको कंसीडर करना है। अब देखिए क्या है, इस वृक्ष की ऊंचाई सामान्य कक्षा के कमरों की दीवारों के बराबर। ये रिपीटेड क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा, CTET में यही सब ऑप्शन रहेंगे आपको इस बार भी, ठीक। इस वृक्ष की जड़ें धरती के भीतर वृक्ष की ऊंचाई के लगभग तीस गुनी गहराई तक नीचे जाते हैं। तो आप सभी जानते हो कि जितने भी जीरो फाइट प्लांट होते हैं उनकी जड़ें बहुत दूर तक जाती हैं ड्यू टू एडेप्टेशन। और आप जानते हो कि इनको जीवन अगर जीना है तो इनको पानी चाहिए। फॉर सर्चिंग ऑफ वाटर ये कहाँ जाते हैं, तो ये जड़ें बहुत दूर दूर तक जाती।
समझ में आया? तो यहाँ तो ऑप्शन ही नहीं इन्होंने लिखा है भाई, इसमें इन्होंने ऑप्शन ही हटा दिया है। तो चलिए हम लोग ऑप्शन देख लेते हैं। इंग्लिश वाले में ऑप्शन है, ठीक, यानी कि ये पहला सही है, इसकी ऊंचाई एकदम नॉर्मल ऊंचाई है। इस वृक्ष की जड़ें बहुत गहराई में जाती हैं। यह वृक्ष अपने तनों से जल एकत्र करते हैं। यह वृक्ष आबू धाबी, एकदम गलत, यानी ए और B C, A B C जो है इसका सही जवाब है, ए बी सी इसका सही जवाब है। और आखिर ये कौन सा प्लांट है? तो खेतड़ी, खेतड़ी प्लांट है, खेतड़ी पौधा है, और ये अक्सर राजस्थान में देखने को मिलता है खेतड़ी। और यह एक मेडिकेटेड, मेडिकेटेड यानी इससे दवाई भी बनाया जाता है, और ये प्रदूषण यानी पॉल्यूटेंट को रोकने के लिए भी काम आता है। तो इतने सारे इसके क्या हैं आपके खेतड़ी के काम है। अगला देखिए, यदि आप भारत के मानचित्र पर कोई सरल रेखा खींचे तो भारत की राजधानी और पश्चिम बंगाल की राजधानी को मिला आ, मिलाती हो तो नई दिल्ली के साय कोलकाता की दिशा क्या होगी? If you draw a straight line of the map of India which connect the capital of India यानी कि Delhi, the capital of West Bengal यानी Kolkata, they which respect of New Delhi the direction, यानी कि हमको दिल्ली के रिस्पेक्ट में हमें डायरेक्शन देखना है कि कोलकाता का डायरेक्शन क्या है। तो हमें भाई मैप अगर ओपन कर लेंगे तो हमें आसानी से डायरेक्शन समझ में आ जाए। तो ये कह रहा है दिल्ली, और जो दिल्ली है आपकी कहाँ पर है, ये है दिल्ली, ठीक। और यहाँ पर हमने जो है आपकी स्ट्रेट लाइन हमने खींच लिया है। अब यहीं से हमें डायरेक्शन बताना, और ये हमने, तो ये आप सभी जानते हो, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है, और क्योंकि हमें दिल्ली के रिस्पेक्ट में बताना है। और यहाँ पर क्या है, कोलकाता है, कोल सीधे लिखिए कोलकाता। तो अब ये डायरेक्शन किधर है, ऐसे है। तो इस डायरेक्शन को हम क्या कहते हैं, साउथ ईस्ट बोला जाता है, यानी कि दक्षिण पूर्वी बोला जाता है। तो दक्षिण पूर्वी, दक्षिण पूर्वी यानी कि दक्षिण पूर्व में, A is the right answer, A is right answer, यानी दक्षिण पूर्व में जो डायरेक्शन होगा वो दक्षिण पूर्व है। समझ में आ गई बात, दक्षिण पूर्व में। और आपने देखा कि दक्षिण पूर्व ये है, ये है, यानी इसी को ये वाला जो डायरेक्शन साउथ ईस्ट कहते हैं, ये वाले डायरेक्शन को नॉर्थ ईस्ट कहते हैं, इसको नॉर्थ वेस्ट कहा जाता है और इस वाले डायरेक्शन को हम साउथ वेस्ट कहते हैं। तो ये है डायरेक्शन, किधर है कोलकाता, तो ये ठीक साउथ ईस्ट, ईस्ट, ईस्ट की तरफ है, यानी कि पूरब की तरफ। अब अगला सीधे लिखा है ग्रेगर मेंडल ने एक मुनि थे, ये एक मॉन्क थे। क्या थे? एक मोनेस्ट्री में रहते थे ना, एक मोनेस्ट्री में आपके कौन थे? मेंडल रहते थे, यानी एक मॉन्क थे, मॉन्क थे, जिन्होंने अट्ठाईस हजार मटर के पौधे के सात वर्ष तक मठ यानी कि मोनेस्ट्री के बगीचे में प्रयोग किया था। उन्होंने यह पाया कि मटर के पौधे कुछ ऐसे लक्षण हैं जो जोड़ियों में आते हैं। निम्नलिखित में से उसे छाए जिसे मेंडल ने अपने प्रयोगों में नहीं पाया था। अब फिर से हम बता रहे हैं, Gregor Mendel was a monk who did experiment for seven year, सात साल तक अट्ठाईस हजार मतलब twenty eight thousand pea plant in garden of a monastery. The found that the pea plant have some trait यानी कि लक्षण which come in pair. Select from the following the one which was not found. तो देखिए मेंडल ने पूरे सेवन कंट्रास्टिंग करेक्टर दिया था, सेवन कंट्रास्टिंग कंट्रास्टिंग करेक्टर दिया था, कैरेक्टर दिया था, यानी सात कंट्रास्टिंग करेक्टर दिया था। ठीक, अब उस सात कंट्रास्टिंग यानी सात जोड़ा करेक्टर दिया था। अब उस सात जोड़े में ऐसा कौन सा है जो कि मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट में शामिल नहीं किया था, बताइए कौन है? तो देखिए बीज यानी जो सीड कलर, सीड कलर में इन्होंने ग्रीन और पीला, तो मटर के जो दाने होते हैं वो हरे और पीले हो सकते हैं, ये एक्सपेरिमेंट में था। बीजों का रिंकल्ड और क्या होना, चिकना होना, ये भी इन्होंने बताया था। पौधे का लंबा यानी कि इन्होंने टॉल और ड्वार्फ ये भी प्लांट बताया था, लेकिन इन्होंने चौथा ऑप्शन नहीं बताया था, यानी अगली पीढ़ी के पौधे के बीजों का नया रंग, ये सब इनका चौथा जो है इन्होंने नहीं बताया था। समझ में आई बात? चलिए अगर हम देखें तो इसका अगर हमारे पास डायग्राम, जब हम बायो पढ़ा रहे थे तब हमने ये सेव किया था मेंडल के सेवन कंट्रास्टिंग कैरेक्टर को। अब ये मिल जाता तो सही रहता, लेकिन शायद ये मिलेगा नहीं। मेंडल का कंट्रास्टिंग कैरेक्टर वाला हमने फिगर रखा हुआ था, लेकिन शायद ये मिलेगा नहीं। डाउनलोड्स में देख लेते हैं।
नहीं होगा। ये मैंने बहुत पहले जब मेंडल पढ़ाया था तब फिगर रखा था, लेकिन शायद अभी नहीं, ठीक है, नहीं, ठीक। आगे चलिए, नीचे दिए गए लक्षण वाले पक्षी का क्या नाम है? नीचे दिए गए लक्षण वाले जो पक्षी है उसका क्या नाम है? तो हम लोग अभी मेंडल के सेवन कंट्रास्टिंग करेक्टर की बात करेंगे, क्लास लेकर ही जाइएगा। एक पक्षी ऐसा जिसकी दुम पर पैसा सिर से दुम तक दिखे नीला ही नीला सा, यानी a crow on the head and coins on the tail, so many shade of blue from the top to. अरे भाई आप सभी जानते हो कि जिसपे क्वाइन जैसा आपका रहे, ऐसा क्वाइन जैसा किस पे दिखता है? ऐसा क्वाइन जैसा आखिर किस आपके पक्षी पर दिखता है? तो देखते ही कहोगे मैम मोर, मोर पर ही तो दिखता है। मोर यानी कि पिकॉक पर ही तो नीले और ऐसे ऐसे जो है आपका सुंदर सुंदर डिजाइन क्वाइन जैसा आप बनाते हो, ठीक ठीक है, नीले रंग का ऐसे क्वाइन जैसा आपके मोर के पंखों पर ऐसा दिखता है। अगला देखिए, भारत में कितने राज्य हैं? भारत में कितने राज्य हैं? तो आपके भारत में जो राज्य की संख्या है, राज्य है वो 28 है, और केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश वो कितना है? आठ है, आठ है। अब इस आठ केंद्र शासित प्रदेशों में पहला है चंडीगढ़, दूसरा है दिल्ली, तीसरा है पुदुचेरी। पुदुचेरी और दिल्ली में विधान सभाओं में चुनाव होता है, ठीक। और चौथा कौन सा है? जे एंड के यानी जम्मू एंड कश्मीर। पांचवा कौन सा है? लद्दाख। छठवां कौन सा है? दादर, दादर नागर हवेली। सतवां कौन सा है? अंडमान निकोबार।
और आठवां कौन सा है? लक्षद्वीप। और ये हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। दादर नागर हवेली में ही दमन एवं दीव, किसको? दमन एवं दीव, इसको जोड़ दिया गया है दादर नागर हवेली। पहले नौ थे केंद्र शासित, लेकिन जब से दमन एवं दीव को दादर नागर हवेली के साथ जोड़ा गया है तब से ये पूरी संख्या में आठ हो गई है। तो सीधे, ठीक है, सीधे अगला देखिए, सबसे लास्ट टाइम में जो एक नया राज्य बना था वो दो जून 2014 को तेलंगाना बना था। तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग होकर के एक नया राज्य बना था। यहां से भी क्वेश्चन आ सकता है। ये कॉलम फर्स्ट कॉलम सेकंड, यहां दिया हुआ है क्या? तो दिया हुआ है कीट, यहां पर दिया हुआ है पक्षी, यहाँ पे सरीसृप यानी कि रेप्टाइल्स, रेप्टाइल्स है, यहाँ है मैमल्स, मैमल्स है तो हम पढ़ा चुके हैं, यहाँ पर है बर्ड, बर्ड है, और यहाँ पर है इंसेक्ट्स, इंसेक्ट्स। अब आप बताइए क्या है? तो चमगादड़ यानी कि जो बैट होता है वो मैमेलियन होता है, कान होते हैं उसके, ईयर पिन्ना होता है। सरीसृप यानी कि जो रेप्टाइल्स होते हैं वो कौन होगा आपका, बताइए? तो जो सरीसृप रेप्टाइल है वो आपका कछुआ है। कॉकरोच क्या है? एक इंसेक्ट है। और पक्षी क्या है आपका? उल्लू है, उल्लू। तो ए का आपका सेकंड, बी का आपका चौथा, यानी कि ये fourth is a right answer, fourth is right answer. अगला, यदि आप सबसे छोटे मार्ग से ट्रेन द्वारा पटना से चंडीगढ़, और पटना कहां पर है? तो ये ध्यान रखिए बिहार में है। चंडीगढ़, चंडीगढ़ राजधानी है किसकी? तो आपके पंजाब की भी राजधानी है और हरियाणा की भी राजधानी है, दोनों की राजधानी चंडीगढ़। और चंडीगढ़ एक केंद्र शासित प्रदेश है। जा रहे हैं तो यह संभावित राज्य केंद्र शासित प्रदेश जिससे होकर, तो जब आप बिहार से आप चंडीगढ़ जाएंगे तो बीच में कौन कौन से स्टेट आएंगे आपको बताना है। तो यानी कि आपको मैप देखना पड़ेगा, नहीं तो आप नहीं बता पाएंगे। तो चलिए हम लोग इस मैप देखते हैं कि हमें बिहार से कहाँ जाना है, चंडीगढ़ जाना है। चलिए हमको अब बिहार से चंडीगढ़ जाना है। तो ये रहा आपका क्या, बिहार है। कहां पर बिहार है? ये ये बिहार है।
तो हमें बिहार से पहले अब उत्तर प्रदेश जाना होगा, हमें उत्तर प्रदेश जाना होगा, ठीक। उत्तर प्रदेश से हो सकता है कि हम दिल्ली जाएं, दिल्ली से हरियाणा, उत्तर प्रदेश से दिल्ली, या डायरेक्ट ही हरियाणा की सीमा उत्तर प्रदेश से लगती, तो या तो डायरेक्ट हरियाणा, हरियाणा से हम लोग यहाँ पे है चंडीगढ़, पंजाब में है चंडीगढ़। चंडीगढ़ कहाँ पर है? पंजाब में, मतलब एक तरीके से यहाँ पर। क्योंकि हरियाणा किससे टूट करके नया राज्य बना है? पंजाब से। पंजाब से क्यों? क्योंकि पंजाब में पंजाबी भाषा बोली जाती थी और हरियाणा में हरियाणवी बोली जाती थी, तो जिस कारण से इन दोनों का जो है डिवाइडेशन हुआ। तो अब हम सीधे, क्योंकि चंडीगढ़ पंजाब है तो हमें हरियाणा से होके जाना पड़ेगा, तो सीधे किस केंद्र शासित प्रदेश से होकर, तो क्वेश्चन पूछा है कि जिससे होकर आप नहीं गुजरेंगे, नहीं गुजरेंगे, तो हमें लगा है कि इससे कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जहां से आप होकर के नहीं गुजरेंगे। क्वेश्चन ये पूछा है, संभावित पूछा है, तो इसमें पंजाब से नहीं गुजरेंगे, बाकी सीधे क्योंकि राज्य भी ऑप्शन में दिया है और केंद्र शासित प्रदेश, तो हम उत्तर प्रदेश से गुजरेंगे, हरियाणा से गुजरेंगे, दिल्ली से गुजरेंगे, लेकिन पंजाब में नहीं गुजरेंगे। क्यों? क्योंकि जहां पर पंजाब है और यहाँ हरियाणा है तो चंडीगढ़ तो यहीं पर है, चंडीगढ़ एकदम बाउंड्री पर ही है, चंडीगढ़ के बाद तुरंत हरियाणा आ जाता है, तो हम पंजाब में एंट्री ही नहीं कर पाएंगे, क्योंकि डायरेक्ट हम हरियाणा से कहाँ पहुंच जाएंगे? चंडीगढ़ में चले जाएंगे। तो हम पंजाब में नहीं जाएंगे, हमको एंट्री नहीं करना है। क्यों? क्योंकि चंडीगढ़ हरियाणा बॉर्डर पर ही हमें मिल जाएगा पंजाब में। तो समझ गए, हम हरियाणा से उत्तर प्रदेश, दिल्ली होते हुए बिहार से जाएंगे, लेकिन हम पंजाब में नहीं एंट्री करेंगे, क्योंकि जैसे हरियाणा को क्रॉस करेंगे हमें चंडीगढ़ मिल जाएगा। ठीक, चलिए आगे देखिए, मच्छरों से फैलने वाले जो तीन डिजीज हैं यानी कि तीन रोग हैं, वो कौन कौन से बताइए। जो तीन डिजीज हैं यानी कि जो तीन रोग हैं वो कौन कौन से हैं? तो हमने ये सोचा है कि आपको जो है कुछ आज थ्योरी भी बता दिया जाए, तो बताइए फटाफट, आप तब तक इसको देखते रहिए। तो डेंगू, डेंगू एक वायरल डिजीज है स्टूडेंट, भले देखिए ये मच्छरों के द्वारा फैलाने, तो डेंगू जो एक बीमारी है ये एक वायरस बीमारी, लेकिन इस वायरस को फैलाने वाला, फैलाने वाला क्या होता है? मच्छर होता है, मच्छर होता है, फैलाने वाला मच्छर होगा, लेकिन ये जो डेंगू होता है जिससे वो क्या है, तो वो आपका एक वायरल डिजीज होता है, वायरल डिजीज होता है। ठीक, यहां तक किसी को कोई डाउट? अब आगे देखिए, और कोविड नाइन्टीन आप जानते हो कि इसको फैलाने वाला मच्छर नहीं होता। चिकनगुनिया मच्छर फैलाता है, डेंगू, लेकिन एचआईवी एड्स नहीं। मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, ये तीनों ही जो ये बीमारी है ये मच्छर के द्वारा फैलाने से ही ये बीमारी होती है। मलेरिया, डेंगू और चिकनगुनिया तीन, ठीक। क्योंकि कोविड नाइनटीन एक वायरल है और ह्यूमन बीइंग के छींकने, खांसने और इनसे फैलता है, ठीक। तो ये है आपका थर्ड। अगला क्वेश्चन है, तीन ऐसे आपके ग्रुप हैं जो इडिबल, इडिबल ग्रुप है जिसमें आयरन सबसे ज्यादा पाया जाता है। तो आप सभी जानते हो आयरन पाने का अगर देखना है तो जो फल या जो चीजें कुछ समय के बाद काली हो जाएं तो इसका मतलब कि उसमें क्या पाया जा रहा है, आयरन पाया जा रहा है, आयरन पाया जा रहा है। तो बताइए इसमें सबसे ज्यादा आयरन आपको कहाँ देखने को, किस फल में देखने को मिलेगा? आंवला पालक गुड़ में, आंवला पालक कद्दू में, सेब गुड़ खीरा में, आंवला सेब कद्दू में। तो आंवला जानते हो कि सबसे ज्यादा विटामिन सी, सबसे ज्यादा जो विटामिन सी है वो हमें आंवला में ही देखने को मिलता है। तो हमें जहां तक लगता है कि आंवला भी एक वक्त के बाद काला पड़ता है, ठीक। तो आप यहां पर लिख लोगे क्योंकि आयरन की डिफिशियंसी होती है तो हम लोग क्या करते हैं, फॉलिक एसिड की टैबलेट मिलती है और नहीं तो विटामिन सी की भी गोलियां दी जाती है, ठीक। और पालक, पालक से हमें आयरन मिलता ही है। और गुड़ खाने को डॉक्टर कहता है, चना खाने को डॉक्टर कहता है, और नहीं तो खजूर खाने को कहता है। तो ये सब आंवला जो है इससे मिलता है। तभी तो अब एक चीज है कॉमन सेंस, जब कोरोना वायरस चल रहा था, कोरोना वायरस, तो उस समय क्या हो रहा था, ऑक्सीजन लेवल डाउन हो रहा था, ऑक्सीजन लेवल डाउन हो रहा था। और ऑक्सीजन लेवल जब डाउन हो रहा था तो और अगर जिस इंसान में ब्लड की कमी रहे, यानी कि ब्लड की क्या रहे कमी, यानी कि हीमोग्लोबिन, यानी कि हीमोग्लोबिन की कमी रहे, तो अगर ऑलरेडी पहले से ही हीमोग्लोबिन कम है और नहीं तो आपको कोरोना हो गया, तो अब तो हुआ दिक्कत। क्यों? क्योंकि हीमोग्लोबिन ही ऑक्सीजन को क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है शरीर में, और हीमोग्लोबिन ही कम है तो ऑक्सीजन का ट्रांसपोर्ट कौन करेगा, कोई नहीं करेगा। समझ में आई बात?
तो इसीलिए उस समय विटामिन की सी की गोलियां दी जाती थी कि ज्यादा से ज्यादा आपके हीमोग्लोबिन इंक्रीज हो, ज्यादा से ज्यादा आयरन की चीजें खाने के लिए। तो पालक, गुड़, आंवला ये भी ठीक। और नहीं तो आंवला में विटामिन सी भी बहुत ज्यादा पाया जाता है। और आंवले को काट करके रखो तो कुछ देर बाद देखोगे तो विटामिन ई सी नहीं, उसमें आयरन भी होता है और आंवला कैसा हो जाता है, काला पड़ जाता है, काला पड़ जाता है। तो D is the right answer, D is the right answer, ठीक। क्योंकि सेब गुड़, सेब भी काला पड़ता है, गुड़ तो आयरन के लिए है ही, लेकिन खीरा इसका सही जवाब नहीं, ठीक। आंवला सेब सही है लेकिन कद्दू इसका सही जवाब नहीं। आंवला पालक सही है लेकिन कद्दू इसका सही जवाब, तो D is the right answer. अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बताइए। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन करके दिखाइए। लिखा हुआ है कि एक दूसरे देश का विद्यार्थी, अभी कल ही देखा था, देखो रिपीट कर गया क्वेश्चन, अपनी कक्षा में जहां प्रायः सभी स्थानीय विद्यार्थी हैं शामिल हुआ है, आप विभिन्न संस्कृतियों की प्रथाओं पर चर्चा करने के लिए इस अवसर का प्रयोग करना चाहते हैं, बताइए। तो हम क्या बताएंगे भाई, बच्चों को यही बताएंगे कि विविधता में एकता है। क्या है भाई, कौन रो रहा है? मैम मेरा आधार कार्ड में जिला चेंज है रियल में और फॉर्म में सेम है और आधार कार्ड में चेंज है, सर एग्जाम में कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी? कोई दिक्कत नहीं है बबीता जी, जिला नहीं मिलाया जाता है, वो सिर्फ आपका फोटो मिलाया जाता है आधार कार्ड से, जिला और ये सारी चीजें थोड़ी, कोई दिक्कत नहीं होगी। जिला सिर्फ इसलिए होता है कि आपका सेंटर पड़ सके, बस टेंशन ना लीजिए, कभी भी फॉर्म रिजेक्ट नहीं होता है इन सब परिस्थितियों में। तो बताइए इसका सही जवाब क्या है? अन्य संस्कृति को प्रति दृष्टिकोण को अभिव्यक्त कर दे, देते हैं, पक्षपात रूढ़िवादिता को कम करने और विविधता विविधता को महत्व देते हैं। तो यहाँ पर आपकी कौन सी सही जवाब होगा? ये, क्योंकि विविधता में ही एकता है और इस चीज को हमें बच्चों को समझाना है। सी वाले लोग, सी वाले लोग सी क्यों लगा रहे हैं? अन्य संस्कृतियों के प्रति अपने दृष्टिकोण को अभिव्यक्त करने दे, देने के लिए नहीं। अरे आप आपका दृष्टिकोण कैसे अभिव्यक्त करेंगे, उसमें हर तरह की संस्कृति वाले बच्चे, हमें बच्चे को बस ये पढ़ाना है कि विविधता में एकता, यानी हर संस्कृति अच्छी होती, ठीक, यानी कि पक्षपात नहीं करना चाहिए किसी संस्कृति के साथ और ना ही रूढ़िवादिता अपनाना चाहिए। बी is the right. अभी कल ही तो क्वेश्चन करवाया है, एक दिन में भूल जाते हो।
निम्नलिखित में से जूम ऐप, जूम ऐप से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है, ठीक। वीडियो यानी आमने सामने देख के बात किया जाता है, पढ़ाया जाता है छोटे बच्चों को। कोरोना के दौरान हम लोग जूम ऐप पर बहुत सारे छोटे बच्चे पढ़ते थे। कि कौन सी विशेषता सबसे अच्छे तरीके से प्रदर्शित करती है कि बिना बोले संचार कैसे किया जा सकता है, यानी बिना बोले। जूम ऐप की बात कर रहा है, बिना बोले। तो अब मैंने कल ही ये क्वेश्चन रिपीटेड है, बिना बोले संचार हमेशा चैटिंग जीआईएफ के माध्यम से, यानी ग्राफिक भेजते हैं हम लोग, जिससे कि खुद ही बच्चे समझ जाते हैं उस ग्राफिक को देखकर, बिना बोले, ठीक। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यास संरचनावादी दृष्टिकोण से सबसे अधिक मेल खाता है? बताइए, सबसे अधिक मेल खाता है संरचना यानी कि स्ट्रक्चरल। तो स्ट्रक्चरल है स्टूडेंट, तो पहला है पक्षियों की चोंच के चित्र का प्रयोग, चित्र का प्रयोग यानी उसके फिगर का प्रयोग, अलग-अलग प्रकार की चोंच के अनुकूल की पहचान करना, नहीं, ये स्ट्रक्चरल यानी कि संरचनावादी दृष्टिकोण नहीं। अब इसमें आपको बताना है कि कौन हो सकता है, बताइए, इसको आराम से पढ़िए और बताइए। तो इसका अगर हम स्ट्रक्चरल देखें तो नदी का पानी, यानी हमने एक पानी के स्ट्रक्चर को देखा, उसके रंग में मौजूद, ठीक है, उसके रंग में मौजूद जितने भी पॉल्यूटेंट हैं उसको पहचान करना, यही एक संरचनावादी दृष्टिकोण है। Using colour of the river to identify the presence of pollutant, यानी जैसा रंग होगा उस हिसाब से हम ये डिसाइड करेंगे कि किसी भी नदी का क्या है, कितने उसके अंदर पॉल्यूटेंट पाए जाते हैं। बस 20 कर लेते हैं, उसके बाद थ्योरी पढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उदाहरण सक्रिय शिक्षण में व्यस्त विद्यार्थियों का सर्वश्रेष्ठ, यानी कि एक्टिव है, ये बच्चे क्या हैं तो एक्टिव हैं, पढ़ाई में इस तरह के बच्चे क्या हैं, एक्टिव। अब बताइए आप कैसे पहचान करोगे कि कोई बच्चा पढ़ाई में एक्टिव है कि नहीं? तो कल हमने बताया था कि बच्चा अपने दिमाग में क्या बना लेगा, माइंड प्लेस बना लेगा, यानी माइंड मैप बना लेगा।
तो वर्षों से प्रयोग होने वाले वाहनों को दर्शाने वाले वृत्त चलचित्र को देखने के बाद वाहनों में देखे गए अंतर पर चर्चा करना। पिछले 50 वर्षों में प्रयोग किए जाने वाले विभिन्न टेलीफोन दर्श, दर्शनीय चलचित्र दो दो लोगों का समूह बनाना। तो इससे बच्चा थोड़ी एक्टिव, आपको पता चलेगा कि बच्चा एक्टिव है। सबसे बड़ी बात, पाठ्य पुस्तक से विभिन्न स्थापत्य शैली, स्थापत्य का मतलब होता है कि बिल्डिंग कैसी बनी हुई है, उसका इमारतों का उदाहरण और सूची जो है तैयार करना। अब इमारतों के निर्माण करने में इस्तेमाल होने वाले विभिन्न प्रकार की चीजों के बारे में लिखी जानकारी श्यामपट्ट से उतारे। अब बताइए इससे कैसे पता चलेगा कि कोई बच्चा कितना एक्टिव है। अब देखिए, तो वर्षों से प्रयोग होने वाले वाहनों को दर्शाने वाले जितने भी वृत्त चलचित्र को देखने के बाद, यानी बच्चे ने देख लिया उसको, वाहनों में देखे गए अंतर के कारणों पर जब चर्चा करेगा कि आखिर अलग-अलग वाहन आखिर क्यों अलग है, इस पर जब बच्चा चर्चा करेगा तो ये हो। अगर सपोज that option में ये होता कि अगर किसी इमारत को बच्चा अपने दिमाग में माइंड मैप बनाकर तैयार कर रहा है, इसका मतलब कि बच्चा क्या है, सक्रिय है। क्या है, सक्रिय है, यानी कि एक्टिव है। तो मुझे जहां तक लगता है कि ये चीज आपको समझ में आ गई होंगी। तो इसका A is a right answer, A सही। क्यों? क्योंकि बच्चा यहाँ एनालिसिस कर रहा है, यहाँ पर अंतर कर रहा है, एनालिसिस कर रहा है, और जो बच्चे एनालिसिस करते हैं वही एक्टिव स्टूडेंट्स माने जाते हैं। विभिन्न प्रकार के कच्चे माल पर एक पाठ के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा प्रमाणिक कार्य होगा? What would be an authentic task with respect to lesson on different raw material? अब बताइए डिफरेंट रॉ मटेरियल ये कह रहा है, तो बताइए इसका सही जवाब क्या होना चाहिए? तो देखिए, विद्यार्थियों को भूमिका निर्वहन के माध्यम से धान की कटाई और बाजरों में लाए जाने को के दर्शन को कहना, विद्यार्थियों को विद्यालय के भवन में चारों तरफ चक्कर लगाने को कहना और पहचानना कि विभिन्न वस्तुओं में क्या-क्या रॉ मटेरियल का इस्तेमाल हुआ है। विद्यार्थियों को उनकी मेज के लिए अपनी पसंद कच्चे माल से एक पेंसिल स्टैंड बनाने को कह देना।
ठीक, और अलग। विद्यार्थियों के एक पुराने सूती कपड़े पर फैलिक रंग से दोबारा पेंट करने, अपने घर के लिए मेज पोश बनाने के लिए कहना। तो इसमें सबसे प्रमाणिक किसी भी रॉ मटेरियल लेसन यानी कि पाठ के संबंध में कौन सी चीज आप कहोगे या करोगे, बताइए। तो इसमें सबसे कि विद्यार्थियों को उनकी मेज के लिए अपनी पसंद के कच्चे माल से एक पेंसिल स्टैंड बनाने को आप कहोगे, और यही सबसे सटीक, यही सबसे सटीक है मेरे प्यारे स्टूडेंट। यानी आप जहां पर भी बच्चा बैठता है अपने जो है मेज पर, उसके लिए पेन स्टैंड बनाने के लिए जो भी उनके पास रॉ मटेरियल है उसमें पेन स्टैंड बना के तैयार, ठीक। ये बहुत कठिन हो जाएगा कि चारों तरफ भवन के चक्कर बेचारा लगाएगा और पहचान करेगा, तो क्या पता, पहचान थोड़ी हो पाएगा। कैसे पता चलेगा जब बिल्डिंग में पेंटिंग होगी तो अंदर बच्चे को कैसे मालूम चलेगा कि सीमेंट है, बालू है, क्या है? और आप क्या, बच्चा क्या सीमेंट बालू इकट्ठा कर लेगा और बिल्डिंग बना देगा? तो कहोगे नहीं मैम, ये एकदम इम्पॉसिबल। अब आप बताओ, बच्चा जो जो चीज खाता है, गेहूं बाजरा, क्या उस रॉ मटेरियल से उगाएगा छोटा सा बच्चा? नहीं, ये भी प्रमाणिक नहीं है। विद्यार्थियों को एक पुराने सूती कपड़े पर आप पेंट करने के लिए कहोगे मेज पोस्ट तैयार? नहीं। आप सीधे छोटा सा है कि कहीं ढक्कन मिल गया, कहीं डिब्बा मिल गया, तो बच्चा एकदम बढ़िया रंग उंग करके एक पेन स्टैंड बना लेगा, और यही सबसे प्रमाणिक है। थर्ड, ठीक है। तो यहां तक किसको किसको समझ में आ गया है बताइए, किसको किसको समझ में आ गया है? चलिए अब हम लोग थोड़ी सी थ्योरी पढ़ लेते हैं। अब हम लोग मॉस्किटो के बारे में देखते हैं, मॉस्किटो के बारे में देखते हैं, यानी कि मच्छर, मच्छर। और हर बार, हर बार मच्छर से एक क्वेश्चन आया हुआ है, हर बार, ठीक है। तो अब सीधे पहला पॉइंट ऐसे बना लीजिए बॉक्स में, और पहला पॉइंट, ठीक, सीधे लिखिए। इसमें आपको पहली लाइन लिखनी है कि मच्छर हमारे शरीर में, मच्छर हमारे शरीर में, ठीक है, शरीर में, अ, शरीर की लिखिए, शरीर की गंध, शरीर की गंध, यानी कि मॉस्किटो जो है हमारा जो बॉडी की स्मेल जो होती है, बॉडी की स्मेल, ठीक है, बॉडी की क्या स्मेल, ठीक, स्मेल, गंध, खास कर कहाँ का, खास कर, ठीक, खास कर पैरों के तलवे, पैरों के तलवे, यानी कि हमारे पैरों का जो नीचे वाला हिस्सा होता है, पैरों के तलवे, ठीक, पैरों के तलवे की और और हमारे शरीर के, हमारी बॉडी के, ठीक है, शरीर की गर्मी से, गर्मी से हमको ढूंढते हैं, हमको ढूंढते हैं, ढूंढते हैं। अब सीधे आप कहोगे कि मैम हम लोग चाहे जहां रहे मच्छर हमें क्यों ढूंढ लेते हैं? तो पहले तो हमारे शरीर के स्मेल से, तलवों से, और तीसरी चीज है हमारे शरीर की गर्मी से। क्यों? क्योंकि हम लोग ऐसे हैं जो कभी भी किसी भी एटमॉस्फेयर में अपने टेम्परेचर को नहीं बदल पाते। हमारा एक टेम्परेचर फिक्स होता है। इसी वजह से जो ये मच्छर यानी कि मॉस्किटो है हमें ढूंढ लेते। अब मॉस्किटो ज्यादातर क्या, ज्यादा क्या पानी में ये एग प्रोड्यूस करते हैं, एग प्रोड्यूस करते हैं, यानी यह वाटर, ठीक है, एग प्रोड्यूस इन वाटर, यानी कि पानी में ही ये अंडे देते हैं। और नहीं तो इनका फिर यही अंडा क्या होता है भाई, लार्वा बन जाता है, धीरे धीरे वो मॉस्किटो एडल्ट में चेंज हो जाता है। अब इसी मच्छर से हमें कौन कौन सी बीमारी हो जाती है, तो डेंगू हो जाता है हमें। भाई ये क्या फैलाता है? यही मच्छर जैसे डेंगू जैसी बीमारी, मलेरिया, मलेरिया और चिकनगुनिया, यही आपके एनसीईआरटी में चिकनगुनिया, यही एनसीईआरटी में लिखा गया है। और ये तीन बीमारी का जो वेक्टर होता है, वेक्टर का मतलब वाहक यानी कि फैलाने वाला कौन होता है? मच्छर होता है। यानी कि इनका जो वेक्टर होता है, वाहक होता है, जो इस बीमारी को फैलाता है, वो कौन होता है? वो खुद मॉस्किटो होता है। समझ में आया? यहां तक किसी को कोई डाउट है बताइए। अब कहोगे कि मैम इनमें जो हाउस फ्लाई यानी कि जो मक्खी होती है, मक्खी से क्या होता है, हाउस फ्लाई से क्या होता है? तो जो आपकी हाउस फ्लाई वगैरह होती है वो डायरिया, डायरिया जो है बीमारी फैलाती है। कौन सा डायरिया? डायरिया, और इसी को डिसेंट्री कहते हैं। डिसेंट्री का मतलब होता है लूज मोशन, उल्टी, ये सारी चीजें मक्खी के द्वारा। क्यों? क्योंकि मक्खी गंदी चीजों पे बैठती हैं और अपने पैरों में क्या कर देती हैं, कुछ अमीबा, स्कैरिस, इन सब के जो एग होते हैं उनके उसमें चिपक जाते हैं। जब यह फ्रेश फूड पर बैठती हैं तो वो जो एग होता है वो सीधे ह्यूमन बीइंग के इंटेस्टाइन में चला जाता है। ठीक है, तो मक्खियों के द्वारा डायरिया और हैजा, हैजा और टाइफाइड। टाइफाइड भी एक तरीके से गंदा पानी पीने यानी कंटामिनेटेड वाटर के कारण और कंटामिनेटेड फूड के कारण हमें क्या हो जाता है, टाइफाइड, डायरिया, हैजा, इस तरह के जो है डिजीज हो जाते हैं। तो ये जो है, और ये क्या लाती हैं, तो ये स्कैरिस, अमेबिया और बैक्टीरिया के जो है ये सारी चीजें अपने पैरों में चिपका करके लेकर के आती, ठीक। तो अब ये अच्छे फ्रेश जो है फूड पर बैठती हैं और उसको क्या कर बना देती है, कंटामिनेटेड यानी दूषित खाना बना देती है। तो मुझे लगता है कि यहाँ तक समझ में आया। अब चीजें देखिए, अब मच्छरों से बचने के उपाय, मच्छरों से बचने के उपाय। भैया आजकल डेंगू फैला हुआ है तो आपको ये चीज तो जो है पढ़ना ही चाहिए। तो सबसे पहला मॉस्किटो नेट, यानी हमें मच्छरदानी लगा लेंगे तो हमें खुद भाई मच्छर आएगा ही नहीं, है ना। तो सीधे मेजर टू अवॉइड मॉस्किटो के लिए सबसे पहला मॉस्किटो नेट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? मच्छरदानी होना चाहिए। और कहीं भी पानी को, पानी को इकट्ठा ना होने दे, यानी कि हमें कहीं भी पानी को इकट्ठा नहीं होने देना। अगर कहीं पानी इकट्ठा है तो उसमें केरोसिन ऑयल यानी मिट्टी का तेल डाल दीजिए, जिससे कि वो क्या होगा, उनके लार्वा और उनके एग ज्यादा प्रोड्यूस नहीं होंगे। और मॉस्किटो नेट यानी कि मच्छरदानी, यानी हमें इसका प्रयोग करना चाहिए, जिससे कि हम मच्छरों से क्या हो सकते हैं, बच जाते हैं। अब आप कहोगे कि मैम तीसरा क्या होगा, तो मिट्टी का तेल डालना, मिट्टी का तेल डालना यानी केरोसिन, केरोसिन ऑयल डालना, केरोसिन ऑयल हमें क्या डालना, केरोसिन तेल डालना। क्यों? क्योंकि ये क्या करता है, इसके सरफेस टेंशन को, सरफेस टेंशन को, सरफेस टेंशन यानी कि पृष्ठ तनाव को, पृष्ठ तनाव को कम कर देता है। मिट्टी का तेल डालने से जो पानी के ऊपर पृष्ठ तनाव होता है उसको ये तेल जो है वो कम कर देता है, ठीक। और अब आप ही बताओ, अगर ये पानी रुका हुआ है और हमने यहाँ पर केरोसिन ऑयल डाल दिया है तो ये क्या करेगा? तो जाहिर सी बात है कि ये ऑक्सीजन को ब्रेक कर देगा, ऑक्सीजन को नीचे नहीं पहुंचने देगा, और जब ऑक्सीजन नीचे नहीं पहुंचेगा तो ये जो मॉस्किटो हैं वो सरवाइव नहीं कर पाते हैं। यानी कि यह ऑक्सीजन की आपूर्ति, यानी ऑक्सीजन की आपूर्ति, यानी कि यह ब्रेक कर देता है ऑक्सीजन का ट्रांसफर, ये ब्रेक कर देता है। क्यों? क्योंकि इसका पृष्ठ तनाव कम हो जाता है। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर मिट्टी का तेल आ जाता है। बताइए, तो ये पृष्ठ तनाव यानी कि ऑक्सीजन की आपूर्ति को कम कर देता है, को खत्म कर देता है, खत्म कर देता है, जिससे कि लार्वा मच्छर के यानी कि मॉस्किटो के लार्वा मर जाते हैं। ठीक है, अब जब मॉस्किटो के लार्वा मर गए तो नए एडल्ट मॉस्किटो नहीं बन पाते हैं। ठीक है, अब दूसरा चीज है कि घरों में, घरों में अगला लाइन है, घरों में डीडीटी का छिड़काव, डीडीटी का छिड़काव किया जाता है। क्या किया जाता है? डीडीटी का जो है छिड़काव किया जाता है। ठीक है, जो आजकल जानते हो कि डेंगू फैला है तो जगह जगह इसके छिड़काव होते रहते हैं। ठीक, तो यहां तक किसी को कोई डाउट है? कोई डाउट है? और नहीं तो लार्वा तो मरेंगे ही, इनका प्रजनन, प्रजनन भी रुक जाता है मिट्टी का तेल डालने से, प्रजनन रुक जाता है, यानी कि इनका रिप्रोडक्शन सिस्टम रुक जाता है, यानी कि ये ज्यादा से ज्यादा एग नहीं प्रोड्यूस, क्योंकि लार्वा जब एडल्ट में बनेगा ही नहीं तो कैसा प्रजनन, कोई रिप्रोडक्शन जो है नहीं हो पाता। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अब एक चीज है, सबसे एडवांस ये भी CTET में ऑप्शन था कि रुके हुए पानी, जैसे कि तालाब वगैरह हो गया, तो रुके हुए पानी जैसे कि, जैसे कि तालाब, ऐसे जगहों पर क्या डाल दें, मछली डाल दें, मछली डाल देते हैं, डाल देते हैं। और ये मछली क्या करती है, तो आपके मॉस्किटो के एग को खा जाती है। मॉस्किटो के, मॉस्किटो के एग को क्या कहा जाती है, खा जाती। तो इतना कारण हो सकता है मच्छर से बचाव का, यानी या तो पानी में मछलियां डाल दे कि वो एग को खा जाए, या मिट्टी का तेल, या मच्छरदानी, या घरों में डीडीटी का छिड़काव किया जाए, स्प्रेड किया जाए डीडीटी का। तो इतनी सारी चीजें, तो हाथ उठा के आप बताइए कि किसको किसको समझ में आया।
बिल्कुल बीएड कर सकते हैं आप। टर्म एंड कंडीशन आपने देखा उसमें क्या पूछा है, बताइए। आपने टर्म एंड कंडीशन देखा कि उसमें क्या है, कितने परसेंट जो है मांगे गए हैं। तो देखिए अब आता है रेशम, रेशम का कीड़ा, यानी इसको हम सिल्क वॉर्म बोलते हैं, सिल्क वॉर्म बोलते हैं। अब ध्यान दीजिए सिल्क वॉर्म के बारे में। पहला तो ये होता है कि सिल्क वॉर्म के कल्चर को सेरीकल्चर कहते हैं, सेरीकल्चर कहा जाता है, सेरीकल्चर। और ये मलबरी लीफ पर ही इनका कल्चर होता है, ठीक। ये कई किलोमीटर, कई किलोमीटर की दूरी पर ही अपने मादा, अपने मादा को, मादा को पहचान जाती है, पहचान जा, जाता है, पहचान जाता है। यानी कि जो फीमेल आपका सिल्क वॉर्म होगी उसको जो मेल सिल्क वॉर्म है कई किलोमीटर गंध से, किसे गंध से पहचान जाता है, कई दूरी तक पहचान जाता है, ठीक है। अब अगला आता है चूहा। चूहा क्या है? चूहा के बारे में देखिए, यानी रैट, चूहा के बारे में यानी कि रैट। अब हम रैट के बारे में देखें तो इनके देखने की क्षमता बहुत कम होती है, इनके देखने की कैपेसिटी यानी क्षमता कम होती है, ठीक है। इनका जो विजिबिलिटी होती है वो क्या होती है, बहुत कम होती है। लेकिन इनको सूंघने की, सूंघने की, ठीक, सूंघने की और छूने की और टेस्ट, टेस्ट करने की, टेस्ट करने की क्षमता, भैया सब चीज तो खाते रहते हैं, सब कुछ टेस्ट करते रहते हैं, यानी कि इनके अंदर स्नीफ, स्नीफ की कैपेसिटी, यानी स्नीफ, स्निफ की कैपेसिटी, इंग्लिश में स्निफ कहते हैं। छूने का मतलब ही होता है टच की कैपेसिटी और टेस्ट का मतलब होता है टेस्ट, इनकी कैपेसिटी ज्यादा होती है। चलिए, तो एक तरीके से आपको सिर्फ मुख्य मुख्य चीजें ही हैं जो आपको पढ़ना है। तो यहां तक समझ में आया। अब चलिए अगला देखते हैं, बसंत गौरी के बारे में देखते हैं। बहुत क्वेश्चन आता है इसके बारे में। बसंत गौरी को देखा जाता है, बसंत गौरी। अब बसंत गौरी क्या है? देखिए बसंत गौरी थोड़ी सुंदर हरी हरी रहती है, कलरफुल रहती है, छोटी सी रहती है ये, ठीक। तो देखिए ये गर्मी में, गर्मी में कैसा करती है? टुक टुक करती है, टुक टुक करती है। बसंत गौरी गर्मी में टुक टुक करती है और पेड़ों के तनों में, पेड़ों के तनों में, तनों यानी कि स्टेम में गहरा छेद कर देती है, गहरा छेद कर देती है, गहरा छेद कर देती है और छेद करने के बाद उसी में अंडे देती है, उसी में अंडे देती है। ठीक, यहां तक समझ में आया? अब सीधे इसको इंग्लिश में टुक टुक लिखेंगे भाई, ऐसे अपने चोंच से टुक टुक मार मार करके ये स्टेम में बहुत डेप्थ क्या बना देती है? होल, और उसी में होल बना करके ये अपना क्या देती है? अंडा देती है। क्या है? अंडा देती है। अब आप कहोगे कि मैम एक और हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था? तो उसमें देखिए कठफोड़वा, कठफोड़वा, जो कठफोड़वा होता है यानी इसको हम वुड, वुड पेकर बोलते हैं, वुड पेकर बोलते हैं। तो ये वुड पेकर भी सेम टू सेम जैसे बसंत गौरी होती है, यानी कि बसंत गौरी को बारबेट बोला जाता है, बारबेट बोला जाता है, बारबेट, बसंत गौरी। तो बसंत गौरी यानी कि बारबेट की तरह ही वुड पेकर्स भी होते हैं, ठीक। और ये भी क्या करते हैं? तनों के अंदर, तनों के अंदर क्या बनाते हैं? ये घोंसला बनाते हैं। तनों के अंदर ये भी सीधे टक टक मार मार के पूरा छेद करके क्या बनाते हैं? घोंसला बना देते हैं। तो बताइए यहां तक समझ में आया आपका? किसी तरह की कोई दिक्कत? एक होती है दर्जिन चिड़िया, क्या होती है? दर्जिन, दर्जिन चिड़िया, दर्जिन चिड़िया। अब थोड़ा सा दर्जिन चिड़िया के बारे में देख लीजिए कि आखिर क्या है। इसको टेलर, टेलर बर्ड भी बोलते हैं, टेलर बर्ड भी बोला जाता है। अब टेलर, टेलर बर्ड आखिर है क्या चीज, है ना, ये भी तो पूछा जा सकता है। तो सीधे आप लिखोगे कि ये अपनी नुकीली, नुकीली, अपनी नुकीली चोंच, ठीक है, अपनी नुकीली चोंच से जितने भी लीव्स होते हैं, यानी कि पत्तों, ठीक है, पत्तों को सी लेती है, सी लेती है, अभी इंग्लिश में हम बताएंगे, और उससे क्या बना लेती है, थैली बना देती है, सी करके थैली बना देती है, और उसी थैली में अंडा देती है। क्या देती है? अंडा देती है। उसी थैली में क्या बना देती है? अंडा देती है। ठीक, तो सीधे आप कहोगे कि ये क्या करती है, सी का मतलब होता है सी, ठीक है, sieve, sieve the leaves, sieve the leaves, English medium वाले लिखेंगे कि ये क्या करती है, लीव्स को सीव कर, यानी कि सीव द लीव्स, ठीक, और उसे क्या बना लेती है, तो एक आपका बैग बना लेती है। क्या बना लेती है? बैग बना लेती है, और इसी बैग में ये क्या करती है, एग, एग प्रोड्यूस करती है। तो फटाफट बताइए आज की क्लास आपको कैसी लगी। आपने पूरे पंद्रह क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर के किए और साथ में आपने कई कॉन्सेप्ट को पढ़ा, कई कॉन्सेप्ट को पढ़ा, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। रोज मेरी जो क्लास होती है CTET की, वो डेली आपकी दो बज के पंद्रह मिनट पर चालू होती है, ठीक है। तो चलिए बाय बाय, टेक केयर। फिर हम लोग कल मिलते हैं आपके फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूरे पंद्रह और कुछ कॉन्सेप्ट के साथ। तो बाय बाय, टेक केयर।